इस अवसर पर देशवासियों द्वारा उन्हें स्रध्दांजली अर्पित की जा रही है गौर तलब है कि एन संजीवरेडी भारत के छटे राष्टपती बने थे। उनका कारिकाल वर्ष 1977 से 1982 तक रहा था। वह भारत के एक मात्र निर्विरोथ चुने जाने वाले राष्टपती भी थे। उनका जन्म 19 मई 1913 को आंध्रप्रदेश के अनंदपुरम में हुआ था। उनकी आरंबिक सिक्षा थियोसोफिकल हाई स्कूल अडेयार मद्रास में संपन हुई जबकि आगे की सिक्षा उन्होंने आर्ट्स कॉलेज अननपुर से प्राप्त की। महत्मा गांधी जी के अहवान पर वह सोतंतरता आंदोलन में शामिल हुए और भारत छोडो आंदोलन के दोरान जेल भी गये। राश्टपती बनने से पहले वहां आंदर प्रदेश के पहले मुख्य मंत्री लोकसभा के दो बार अध्यक्ष और केंद्री मंत्री भी रहे थे। राश्टपती के रूप में श्री रेड़ी ने प्रधान मंत्री मुरार जी देसाई, चरण सिंग और इंद्रागांधी के साथ काम किया था। एक जून 1996 को निमोनिया के कारण उनका निधन हो गया। कर दो कर दो डिंद्रागांधी के दो जे दो गया।